फ्रेंड्स, अगर आपका दिल कुछ चीज़ी और टेस्टी खाने का है तो बना लीजिए एकदम क्रिस्पी चिकन, आलू और अंदर चीज़ की स्टफिंग के साथ बहुत ही यमी ब्रेड रोल। आसान सी रेसिपी है, बहुत जल्दी बन जाती है। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो यहाँ मैंने दो ब्रेड स्लाइस लिए हैं और इन्हें हम पानी में डिप करेंगे और हाथ से दबा के एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे। तो ये ब्रेड स्लाइस हमारे रोल को बाइंड करेंगी। यहाँ मैंने 300 ग्राम श्रेड किया हुआ चिकन तैयार किया है। सिंपली चिकन के पीसेस को एक टेबल स्पून अदरक लहसुन के पेस्ट और हाफ टी स्पून नमक डालकर थोड़े पानी में बॉईल कर लिया। और जब चिकन पूरी तरह से गल गया तो पानी ड्राई कर लेंगे और फिर ठंडा करके चिकन के पीसेस के रेशे तैयार कर लिए। चिकन में दो उबले हुए आलू डालकर मैश कर लेंगे। आलू अगर बहुत अच्छी तरह से बॉइल्ड हों तो आसानी से मैश हो जाते हैं। और अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए ब्रेड के स्लाइसेस मिला देंगे। आप यहाँ कॉर्नफ्लोर या फिर चावल का आटा भी मिला सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून chilli flax, एक टीस्पून oregano. टेस्ट को थोड़ा चटपटा करने के लिए चार से पाँच बारीक चॉप किए हुए हरी मिर्च और बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। साथ में एक table spoon chilli tomato sauce डालेंगे और एक टेबल स्पून mayonnaise का ऐड करेंगे। और अब सारी चीज़ों को हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इस तरह से हाथ से मैश करते हुए हम सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिला लेंगे। सभी Ingredients आपस में मिक्स होकर जुड़ने लगे हैं। अब हम इनके रोल तैयार करेंगे। तो हाथों में लगाएंगे थोड़ा सा ऑयल। अब यहाँ मैंने एक चीज़ स्लाइस लिया है और इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। एक पार्ट को हम फोल्ड कर लेंगे और इस चीज़ स्लाइस के फोल्ड किए हुए पार्ट को हम रोल के बीच में रख देंगे। इससे चिकन रोल में बहुत ही टेस्टी और चीज़ी फ्लेवर आएगा। अब हम इस चिकन आलू मिक्सचर में से एक कबाब या टिक्की बनाते हैं जितना पोर्शन लेंगे और हाथ से इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। और अब हम इसके बीच में रख देंगे फोल्ड किया हुआ चीज़ स्लाइस और फिर इसको हम अच्छी तरह से सील कर देंगे। अगर आपके पास चीज़ स्लाइस नहीं हो तो आप मोज़रेला चीज़ या जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो रख कर फिल कर दें। आप साइज़ भी अपने हिसाब से छोटा या बड़ा रख सकते हैं। मैं यहाँ थोड़े बड़े साइज़ के रोल तैयार कर रही हूँ। शेप भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। रोल के बजाय आप कबाब या टिक्की का भी शेप दे सकते हैं। इसी तरह से सारे रोल रेडी कर लें। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप इन्हें स्टोर कैसे करें। जितने रोल आपको फ्रीज़ करना है उतने आप फ्रीज़र में रख दें और जब ये हार्ड हो जाएं तो उन्हें निकाल कर एयर टाइट कंटेनर या फ्रीज़र सेफ जिपलॉक बैग में डालकर फ्रीज़ कर दें और वन वीक तक यूज़ करें। आउटर कोटिंग के लिए हमें एक cup brbreadcrumbs चाहिए। बची हुई ब्रेड को आप ड्राई करके ग्राइंडर में पीस लें, बहुत आसानी से ये घर पर ब्रेड क्रम्स बन जाते हैं। और एक टेस्टी स्लरी तैयार करेंगे तो इसके लिए आपको लेना है दो टेबलस्पून मैदा और दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और इसमें हम आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, आधा टीस्पून chilli flax और आधा टीस्पून oregano मिक्स करेंगे।
और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इस तरह की कंसिस्टेंसी का घोल बना लेंगे। तो चिकन रोल की जो आउटर कोटिंग है वो भी बहुत टेस्टी हो जाएगी। अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है और अब हम मीडियम फ्लेम पर एक एक रोल उठाकर मैदे और कॉर्नफ्लोर के बैटर में डिप करेंगे इस तरह से और फिर ब्रेड क्रम्स में अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। जब अच्छे से ब्रेड क्रम्स रोल पर लग जाएंगे, ये देखिए इस तरह से, तो हम केयरफुली इसे ऑयल में डाल देंगे। बस इस बात का ख्याल रखें कि ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो। रोल को ऑयल में डालने के बाद फ़ौरन से नहीं छेड़ें, 25 से 30 सेकंड के बाद आप इन्हें उलट-पलट कर लें और फ्लेम को मीडियम ही रखें, जिससे ऊपर से ये एकदम क्रिस्पी फ्राई होंगे और चीज़ पूरी तरह से अंदर से मेल्ट हो जाएगी। अगर आप इसे बहुत तेज़ आंच में डालकर फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से फ्राई हो जाएंगे और जल भी सकते हैं और चीज़ भी पूरी तरह से मेल्ट नहीं होगी। और इस तरह से आप इन्हें फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनेंगे और एकदम क्रिस्पी फ्राई होंगे। तो ये देखिए इन पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है, तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और एकदम करारे से हमारे ये ब्रेड चिकन के रोल बनकर तैयार हुए हैं। आप इस रेसिपी को शाम के टाइम स्नैक्स के तौर पर बना सकते हैं। और अभी रमज़ान चल रहे हैं तो आप इन्हें इफ्तार के टाइम बनाइए, बच्चों और बड़ों को सभी को बहुत ही पसंद आएंगे। आप इसे टमाटो केचप या हरी चटनी, इमली की चटनी किसी के भी साथ सर्व करें। बहुत ही टेस्टी और यमी रेसिपी है, ज़रूर से बनाइए। एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe किए बगैर मत जाइए। वीडियो को लाइक और Share कीजिए। Thanks for watching.